दोस्तों pubg इंडिया में वापसी करने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, pubg फिर से वापस आने जा रहा है। बहुत ही बड़ी खबर यहाँ पर pubg लवर्स के लिए आ रही है। जो भी लोग यहाँ पर pubg गेम खेलते थे उनके लिए आज सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये आ रही है कि pubg इंडिया में वापसी करने जा रहा है। कब से करने जा रहा है, क्या कुछ नई स्टेटमेंट यहाँ पर pubg के द्वारा आई, सारी जो डिटेल होने वाली है दोस्तों वो आज के इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों उससे पहले जो भी यहाँ पर pubg लवर्स है, जो भी यहाँ पर pubg खेलते हैं, प्लीज आप यार इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में व्हाट्सएप पर, Facebook पर, ताकि सभी लोगों को पता लगे कि pubg जो है फिर से इंडिया में वापस आने जा रहा है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा लास्ट वीक अभी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो 118 ऐप्स थी, जो कि चाइनीज ऐप्स थी, उनको इंडिया में बैन कर दिया गया था। जिनमें से जो मेन ऐप्स थी, जो यहाँ पर सबसे बड़ी जो ऐप्स थी वो pubg गेम जो मोबाइल था, साथ में जो pubg लाइट गेम था, दोनों ही काफी बड़ी ऐप थी। बहुत बड़ा यूजर बेस इंडिया के अंदर इन दोनों ऐप्स का था। तो बहुत ज्यादा pubg लवर्स को काफी निराशा जो है इस डिसीजन से हुई कि ये जो ऐप्स है वो इंडिया में बैन कर दी गई और इसको लेकर काफी ज्यादा चर्चाएं भी फिर चल रही थी कि pubg इंडिया में वापसी कर सकता है। तो फिलहाल यहाँ पर pubg के द्वारा एक नया स्टेटमेंट दिया गया है, जिसके द्वारा आप यहाँ पर जो है बताया जा रहा है कि pubg इंडिया में फिर से वापसी करने जा रहा है। बहुत ही जल्दी ये pubg की वापसी होने जा रही है। उससे पहले मैं आपको स्टेटमेंट बता देता हूं, न्यूज बता देता हूं कि क्या कुछ न्यूज आप लोगों के लिए आ रही है। आप लोगों को पता है जो pubg है दोस्तों वो एक साउथ कोरियन कंपनी का गेम है जो कि pubg कॉर्पोरेशन की तरफ से आता है। तो pubg कॉर्पोरेशन एक साउथ कोरियन कंपनी है, लेकिन जैसे जब, जब ये गेम बना था दोस्तों उस समय ये गेम इतना पॉपुलर नहीं था। सिर्फ जो pubg कॉर्पोरेशन है वो ही इसे हैंडल करता था, सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती थी वो pubg कॉर्पोरेशन की होती थी। लेकिन जैसे जैसे जो है साउथ कोरिया के बाहर ये गेम पॉपुलर होने लगा, pubg को काफी ज्यादा पसंद किया जाने वाला लगा, तो उस समय जो है जो pubg कॉर्पोरेशन है उन्होंने जो है चाइनीज कंपनी टेंसेंट को जो है रेस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, उन्हें फ्रेंचाइजी यहां पर दे दी और ये फ्रेंचाइजी डेवलपिंग एंड जो यहां पर जो पब्लिशिंग थी उसके लिए दी गई थी। यानी कि जो दूसरी कंट्रीज थी वहां पर इस ऐप को डेवलप करने के लिए और इस ऐप को पब्लिश करने के लिए प्ले स्टोर पर या और दूसरे जो स्टोर से वहां पर पब्लिश करने के लिए जो टेंसेंट कंपनी है उसको जो फ्रेंचाइजी थी वो यहां पर दी गई थी, यानी कि ये एक चाइनीज कंपनी थी। लेकिन अब इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जब ये डिसीजन लिया गया, जो चाइनीज ऐप्स को जो है यहाँ पर बैन किया गया, उसके बाद अब pubg की तरफ से फाइनल यहाँ पर जो pubg कॉर्पोरेशन है, साउथ कोरियन जो कंपनी है, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आया है कि जो इंडियन गवर्नमेंट की जो यहाँ पर सिक्योरिटी और प्राइवेसी को लेकर जो भी यहाँ पर इशूज है वो उनको जो है प्रायोरिटी से जो है ठीक करने जा रहे हैं। और जो भी यहाँ पर चाइनीज कंपनी को जो इंडिया में बैन किया जा रहा है तो जो टेंसेंट कंपनी है वो उसकी फ्रेंचाइज को जो है इंडिया में खत्म करने जा रहे हैं। यानी कि सारी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी अब pubg गेम की इंडिया के अंदर वो pubg कॉर्पोरेशन की होगी, जो कि साउथ कोरिया की कंपनी है। यानी कि अब pubg को हैंडल यहां से चाइना से नहीं किया जाएगा, अब pubg जो है डायरेक्ट जो pubg कॉर्पोरेशन है साउथ कोरिया वहां से हैंडल किया जाएगा और जो भी इश्यूज थे यहाँ पर सिक्योरिटी और प्राइवेसी को लेकर उन्हें यहाँ पर ठीक किया जाएगा। ऐसा यहाँ पर जो है जो PUBG कॉर्पोरेशन है उनकी तरफ से स्टेटमेंट दिया गया है कि अब जो है PUBG गेम की जो रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो PUBG कॉर्पोरेशन की होगी, ना कोई ना कि यहाँ पर जो टेंसेंट गेमिंग है उस कंपनियों की, यानी कि चाइनीज कंपनी की। यहाँ पर जो है बिल्कुल जो यहाँ पर फ्रेंचाइज थी वो इंडिया के अंदर ख़त्म कर दी गई है। आज से ये फ्रेंचाइज जो है यहाँ पर टेंसेंट कंपनी के इंडिया के अंदर ख़त्म कर दी गई है। अब सारा जो यहाँ पर जो रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो यहाँ पर होगी PUBG कॉर्पोरेशन की। तो इसी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ निकल कर आ रही है कि अब PUBG फिर से इंडिया में वापसी करने जा रहा है, बहुत ही जल्दी वापसी करने जा रहा है PUBG यहाँ पर इंडिया के अंदर। आप लोग बताइएगा कि आप में से कौन-कौन यहाँ पर वेट कर रहे हैं कि PUBG फिर से इंडिया में जो है वापसी करे। यार नीचे फटाफट से कमेंट करके बताइएगा, वीडियो को यार शेयर कर दीजिएगा हर जगह, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज करते हैं, व्हाट्सएप, Twitter, Facebook जो भी यूज कर रहे हैं, हर जगह वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को यार जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी ही न्यूज के लिए। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।